नमस्कार दोस्तों एक और नया वीडियो में आपका दिल से जवागत है तो किसान भायों आज हम आपको धान की एक ऐसी विराइटी के बारे में बताने वाले हैं जिसको आप लगा के रवी सिजन में धान की बहुत अच्छा उत्पादन ले सकते हैं तो उसके बारे में कंप् रिसर्च पैडी है रिसर्च पैडी मतलब यहां संसोधी धान बीज है यहां हाइब्रिड नहीं है यह सिल्की 270 की ओधी उम्र डियूरेशन के बारे में बात करें तो यहां 120-125 दिन में हैं पकर त्यार हो जाता है बीज से बीज और इसके पौधय के लंबाई के बारे में ब अचा रहता है और इससे जो दाना का साइज हो मध्यम मोटा आता है बहुत ज़्यादा मोटा नहीं आता है और यह जो सिल्की 270 है इसकी कुछ माइनस पॉइंच भी यहां गिरने के प्रति सहंसिल नहीं है इसका पौधा अनुकुल प्रस्थिति में नीचे गिर सकता है और य ज़्यां में रखके ही आप इसका चेहन करें और इसका और यह जो शिल्की 270 है यह बहुत अच्छा धान की वराइटी है और इसकी 10 किलो की पैकिंग आती है जो लग भग मार्केट में 800 रुपय के करीब पड़ती है अगर आप इस प्राइटी के चैन कर रहे हैं तो आप जब पौधे में बाली आ रही होती है आती है उसके बाद आप जो आता है घरडा का चमतकार उसका प्रयोग कर सकते हैं उससे क्या होगा ग्रोथ रुख जाएगी और वह नीचे नहीं गिरेगा और बिपीएच के लिए आप चेस का प्रयोग कर सकते हैं पहले से आप उसका उप्योग करेंगे तो बिपीएच का टेक नहीं होगा और आपको बहुत अच्छा उत्पादन देगी यहाँ वेराइटी और जाएजवान जाकी सान